upperlips के हेयर को आप दो मिनट में रिमूव कर सकते हैं बहुत ही इजी वे से, घर पर ही और बहुत ही सस्ते में। मोस्टली मैं इसी मेथड का यूज़ करती हूँ अपने upperlips के हेयर को रिमूव करने के लिए। पर्सनली मेरे को लगता है ना कि upperlips के हेयर को रिमूव करने के लिए सबसे अच्छा मेथड है। शायद बहुत सी लड़की इस मेथड का यूज़ करती होंगी upperlips के हेयर को रिमूव करने के लिए, लेकिन मैं आपको बताऊंगी कैसे आप ईजी वे से बड़ी आसानी से बहुत सस्ते में घर पर कर सकते हैं। सिर्फ दो मिनट के अंदर आपके upperlips के हेयर है वो कितने भी मोटे हैं, कितने भी पतले हैं, कितने भी रुईदार हैं, कैसे भी आपके upperlips के मतलब हेयर है ना वो आपके इजी वे से रिमूव हो जाते हैं। और I think बहुत सारी लड़कियों ने गेस कर लिया होगा कि मैं कौन सा मेथड का आज यूज़ करने वाली हूँ। तो अभी देख लेते हैं किसका गेस सही निकलता है और किसका गलत निकलता है। तो आपके इंतज़ार की घड़ियाँ बिल्कुल समाप्त हुई, ज़्यादा टाइम आपका नहीं लूँगी। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि मेरे चैनल के ऊपर facialhair के ऊपर बहुत सारी वीडियोज़ हैं कि कैसे अगर आपके हार्ड हेयर्स हैं, मोटे बाल हैं, उनको कैसे आप रिमूव कर सकते हैं घर पर ही। अगर आपके सॉफ्ट हेयर है फेस के ऊपर, उसको कैसे आप रिमूव कर सकते हैं। मतलब मैंने आपके साथ हैक्स भी शेयर किए हुए हैं facialhair के ऊपर, तो आप ज़रूर देखें। उन सब के लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी। और ऐसे और भी अच्छी अच्छी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। इस मेथड के लिए जो हमें नीड होगी वो है थ्रेड। पार्लर वाली के पास जाके तो आपने थ्रेड से बहुत बार अपने upperlips के हेयर को रिमूव भी करवाया होगा। आप घर पर ही सीख लेते हो, दो तीन बार प्रैक्टिस करने से आप कभी भी कहीं भी upperlips के हेयर को रिमूव कर सकते हैं। और ये भी नहीं कि आपको जो पार्लर वाली धागा यूज़ करते हैं वही आपको धागा यूज़ करना है, कोई भी घर पे पड़ा हो, कोई भी कलर का हो, उसी से आप कर सकते हो। लेकिन एक बात का ध्यान रखिए, थोड़ा पक्का हो, ज़्यादा कच्चा धागा ना हो कि जब आप बाहर रिमूव करें वो बार बार टूटता रहे। मैंने कभी भी बाहर से upperlips नहीं करवाए हैं, बहुत कम, खुद से ही मैं कर लेती हूँ। ये देखिए कितना पक्का धागा है, टूटने से भी बड़ी मुश्किल से टूटा है। तो ऐसे पक्का धागा लीजिए, देखिए इतना धागा आपको लेना है और उसको फिर आपको ऐसे डबल कर देना है। इस बात का हमेशा ध्यान रखिए, जब जो स्टार्टिंग में इस इससे करना चाहोगे ना तो वो आपने पार्लर वाली के पास देखा होगा एक मुंह में धागा होता है और एक चला रहे होते हैं, लेकिन हम बड़ा ईजी वे से करेंगे। तो आपको ऐसे धागा चाहिए, उसको डबल कर लीजिए, यहाँ पे गांठ लगा दीजिए। अभी इनको बीच में से आप खोल लीजिए तो ये धागा आपका बन के रेडी है। अभी आपको क्या करना है, एक हाथ से इसको ऐसे ही पकड़ के रखना है, जैसे मर्जी पकड़ लीजिए। दूसरे हाथ से ऐसे करोगे आप, एक दो तीन चार पाँच, पांच बार आपने ऐसे किया। अभी क्या करोगे, अपने बालों के ऊपर इसको कैसे चलाना है ध्यान से देख लीजिए। एक दो बार अगर आपको नहीं आता प्रैक्टिस करना, घर पे बड़े आराम से हो जाएगा, पार्लर जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, पैसे भी बच जाएंगे और कभी भी कर सकते हैं कहीं पे भी, है ना। सबसे पहले क्या करना है, आपको थोड़ा सा पाउडर लेना है। जैसे मैंने यहाँ पे थोड़ा सा पाउडर लिया है, उसको आप अपने upperlips के हेयर के ऊपर लगा लीजिए। फिर आपको इधर से ऐसे पकड़ के रखना है, इधर से ऐसे चलाना है, फिर छोड़ना है। बालों को बीच में डाल के ऐसे चलाना है, फिर छोड़ना है, फिर इधर से ही चलाना है एक हाथ से। मैं आपको बता देती हूँ।
बारी आती है कि क्या ये पेनफुल है? पेनफुल तो थोड़ा है, मतलब ये अगर आपके बाल जड़ से उखड़ेंगे, जड़ से निकलेंगे ना, तो थोड़ा सा पेन तो होता ही है। ये मेरे को अच्छा लगता है क्योंकि इससे थोड़ा सा दर्द तो होता है, लेकिन इससे बाल आपके जड़ से उखड़ते हैं और रीग्रोथ काफ़ी लेट हो जाती है और काफ़ी लेट आपके बाल आते हैं, जल्दी आपके बाल नहीं आते हैं इससे। लेकिन अगर आप कभी भी थ्रेड से अपने बालों को रिमूव करते हैं तो उससे थोड़ा स्किन है वो काफ़ी रेड हो जाती है, तो वो एक दो मिनट के लिए रेड होगी, उसके बाद ठीक हो जाता है। लेकिन अगर आपको फिर भी लग रहा है तो आप एलोवेरा जेल ज़रूर अप्लाई करें जब भी आप अपने थ्रेड से हेयर को रिमूव करते हैं। तो ऐसे आप अपने upperlips के हेयर को रिमूव कर सकते हैं धागे के साथ, जो कि बहुत ईजी हो जाता है। इसका फ़ायदा ये होता है कि हमें सडनली कहीं जाना पड़ जाए या फिर कोई फंक्शन हो, कुछ हो ना, पार्लर वाले बंद हो या फिर अभी कोविड का भी टाइम चल रहा है तो घर पे रहे, सेफ रहे, तो इसे आप प्रैक्टिस कर सकते हो। काफ़ी लड़कियों को तो आता होगा तो बहुत अच्छी बात है, जिनको नहीं आता है तो वो दो तीन बार प्रैक्टिस करेंगे ना घर पे, बड़े ईजिली आ जाता है। I hope आज की सिंपल सी वीडियो ये आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल रही होगी, तो इसे आप ट्राई ज़रूर करें। और भी ऐसी अच्छी अच्छी facialhair के ऊपर वीडियोज़ देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मैं नेहा मिलती हूँ आपको ऐसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.